तेरा मन जैसा सोचेगा, तू वैसा ही बन जाएगा। ना सोच कभी तू रोगी है, हर दर्द तेरा मिट जाएगा। खुद को रोगी नहीं राजयोगी समझो, खुद को रोगी नहीं राजयोगी समझो, तो बीमार चेहरा भी खिल जाएगा, खिल जाएगा। अच्छा बनने की इच्छा न छोड़ो कभी, नया जीवन तुम्हें फिर से मिल जाएगा, मिल जाएगा। खुद को रोगी नहीं राजयोगी समझो।
Om Shanti. Good evening good evening doctor Sachin. आपका हमारे अनुभूति और सैन फ्रांसिस्को परिवार के जूम परिवार की ओर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। फॉल सीजन जो पतझड़ की सीजन जो शुरू हुई है, उसमें अपने स्वास्थ्य के बारे में हमें क्या क्या सावधानियां लेनी है, इस सुंदर विषय के साथ आज हमारे हमारे साथ आप जुड़े हो। आपका बहुत बहुत वेलकम है और हम सभी आपको वेलकम करते हैं और थैंक यू करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी सेवाओं के लिए।
Thank you, uh, Didi Vaishali, for the nice and warm welcome. And uh, thank you everyone who joined us uh, for this today evening. So आज के दिन हम बात करेंगे कि ये जो फॉल सीजन है, पतझड़ का सीजन है, उस समय कि हमारी दिनचर्या कैसी रहे और हमारे विचार कैसे रहे और हम शरीर मन का संतुलन कैसे रखें। तो हर एक सीजन के, हर एक ऋतु की एक दोष होती है वाता पित्ता कफा में। तो किसी को पता है कि ये फॉल सीजन में कौन सा दोष बढ़ता है ओवरऑल, भले आप वाता की हो, पित्ता की हो या कफा की प्रवृत्ति हो, फिर भी कौन सा दोष आपका ये डोमिनेंट इसमें बढ़ता है। जब भी हमको बादल दिखाई देंगे तो कफा बढ़ता है, बट डोमिनेंटली जो फॉल सीजन में वाता का इम्बैलेंस होता है।
नाउ वाता का नेचर क्या होता है? वाता के लक्षण होते हैं ड्राइनेस, रुखानेस, जो भी ड्राई स्किन, ड्राई माउथ और दर्द, पेन होना और डाइजेशन की डिफिकल्टी और मेंटली एंग्जाइटी और ये सब बातें वो भी मैनिफेस्ट होती है। तो वाता के लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात हम करवाते हैं तो उसको है कामिंग, कि जो भी है पहले शांति। <laughs> जो भी एक्टिविटी में शांति, खाने में शांति, आ, सोचने में शांति, सब कुछ और रिस्टार्ट करो। तो फॉल में जैसे सांप होता है वो पुरानी अपनी जो स्किन होती है त्वचा को छोड़ के एकदम नई त्वचा ले लेता है। तो वैसे ही फॉल सीजन में और स्प्रिंग सीजन में हम सिमिलर प्रोसेस करते हैं। तो वो प्रोसेस को बोलते हैं डिटॉक्स और उसको ऑल्सो डीपर डिटॉक्स करेंगे तो उसको बोलते हैं पंचकर्मा। सो पंचकर्मा में पाँच टाइप की ट्रीटमेंट यूज होती है और ये जो ट्रीटमेंट चलती है पाँच टाइप की, तो ये बहुत सिंपल है, आसान है। उसमें से दो या तीन टाइप की ट्रीटमेंट हम घर पे भी करवा सकते हैं। तो ये होम डिटॉक्स कैसे करें उसके बारे में हम अगले सेशन में थोड़ी बात करेंगे और थोड़ी ये सेशन में भी करेंगे। तो अभी मैं आपको कुछ स्लाइड्स दिखाऊँगा और उसके बाद में बात करते करते अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो बिल्कुल पूछ लीजिए जैसे हम जा रहे हैं, और फिर थोड़ा समय हम क्वेश्चन आंसर पे भी बिताएँगे। अभी एक बात पता है कि काफ़ी लोग इंडिया से लॉग इन करते हैं या दूसरी जगह से भी है। तो इंडिया में हम लोग छः सीज़न मनाते हैं और जो है वेस्टर्न साइड में हम चार सीज़न करते हैं। तो ये प्रेजेंटेशन में मोस्टली आप देखोगे तो ये चार सीज़न के अनुसार किया है, और जब हम रिसोर्स शेयर करेंगे तो उसमें पूरे सिक्स सीज़न का भी कोई मेंशन होगा, तो आपको और रिफाइनमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम करते हैं कि चार सीजन करके ऋतु संधि को भी बीच में हाईलाइट कर लेते हैं। So fall season and the Ayurveda, that's the theme. So that picture shows you how the fall season looks like. Some days वो एकदम साफ होता है और some days बादल होते हैं। और टेम्परेचर में क्या बात होती है, तो दिन समर जैसे गर्म होता है और रात ठंडी होती है। तो इसमें अभी दो बातें समझ में आती है, एक होता है इक्विनॉक्स, एक होता है सॉल्टिस। तो समर में सॉल्टिस होता है और विंटर में और फॉल में इक्विनॉक्स होता है। तो कोई जानता है इसमें अंतर क्या है?
तो इसका अलग नाम जो इंडियन नाम है उसको बोलते हैं उत्तरायण दक्षिणायन, है ना, वो सबको पता है। तो इसके बाद में संग या
क्योंकि सूरज उत्तर में जाता है इसलिए वो उत्तरायण आती है तो छोटा दिन हो जाता है।
राइट, छोटा दिन हो जाता है। बहुत अच्छा। तो ये जो डिस्टेंस होता है सन का और अर्थ का, वो चेंज होने के कारण जो दिन छोटे बड़े होते हैं, और इसीलिए कोई अदर साइड की अर्थ है उसमें आपको अंधेरा दिखता है, तो अभी यहाँ पर दिन है, वहाँ रात है, वहाँ रात है, यहाँ दिन है। तो उसके अनुसार हमारी ऋतुचर्या और दिनचर्या जहाँ पर हम रहते हैं उसके अनुसार बदलती है। नाउ ये हमने जैसे गोल अभी समझ लिए, तो ये गोल हमारे होंगे। एक तो है डाइजेशन को रिसेट करो। तो आपकी आइडियाज क्या है कि डाइजेशन को रिसेट कैसे कर सकते हैं? अभी नवरात्रि में हम लोग क्या करते हैं?
उपवास करते हैं।
Fasting sir.
उपवास करते हैं, फास्टिंग करते हैं। तो उपवास का मीनिंग क्या होता है? सो, जो उपवास, हाँ, rest digestion, that is the effect, वो तो उसका असर हुआ।
Give the rest, rest to digestion.
पर उपवास को बोलते हैं उपवास। उपवास मीन्स खुद के सान्निध्य में रहना और साइलेंट टाइम, चिंतन करना, ध्यान करना, राजयोग करना। तो उसके बाद में हमारा शरीर मन पूरा तैयार हो जाएगा। तो डाइजेशन के लिए हम फास्टिंग की एक बात हुई। दूसरी बात है कि जो हम खाएँगे और पिएँगे उसको भी हम ठीक से ध्यान से देखना चाहिए। तो ताज़ा खाए और कुछ कुछ बातें हम जो नहीं खाते हैं उसको पथ्य बोलते हैं और अपथ्य बोलते हैं और कुपथ्य बोलते हैं। सो, कौन जानता है डिफरेंस क्या है, पथ्य क्या है, अपथ्य क्या है और कुपथ्य क्या है?
पथ्य जो पचता है, अपथ्य जो पचता नहीं है और कुपथ्य जो पचता नहीं है और विदो, प्रदो, दोष प्रोड्यूस करता है।
हाँ, दोष प्रोड्यूस, हाँ, वो पूरा इम्बैलेंस बना देता है। बहुत अच्छा। सो, दूसरी बात इसमें होती है इम्प्रूविंग कोलोनिक हेल्थ, कि जो हमारी कोलोन है उसकी हेल्थ हमने इम्प्रूव करनी है। तो कोलोन हेल्थ ठीक नहीं होगी तो उसका असर क्या होता है, कौन बता सकता है? कोलोन में पानी का एब्सॉर्प्शन होता है, हाँ, कॉन्स्टिपेशन, हाँ,
Constipation. Constipation.
डायरिया अपोजिट उसका दूसरा भी हाँ, होता है।
डायरिया या हाँ।
और फिर जो जब हम हमारी नरिशमेंट होती है शरीर की तो वो भी कोलोन से आती है है ना? तो उसका भी फिर जो नरिशमेंट हमको बॉडी में मिलती है वो भी उसको अफेक्ट हो जाएगी। और कोलोनिक हेल्थ फिर हमारी पूरी हेल्थ को डिस्टर्ब कर सकती है। नाउ एनर्जी लेवल को रिन्यू करना है। तो किसी को अभी ऐसी अनुभूति हुई है कि ये सीजन में थोड़ी थकान ज़्यादा लगती है? किसी ने नोट किया है?
हाँ।
स्पेशली जो नॉर्दर्न साइड में है। हम्म,
या अ, क्योंकि जब भी जल्दी इवनिंग जल्दी हो जाती है, डार्क जल्दी जो हो जाता है तो हमारी एक्सरसाइज वगैरह कम हो जाती है, बाहर चलने को भी नहीं जाते हैं वगैरह तो।
बहुत अच्छा। और दूसरी बात है कि जहाँ पर अभी इंडिया में टाइम चेंज नहीं होता है बट यहाँ टाइम चेंज होता है तो आवर गेन और अवन एक घंटा मिल जाता है एक्स्ट्रा और एक घंटा कम हो जाता है। उसके साथ भी हमारे शरीर मन पर बहुत असर होते हैं अलग अलग टाइप के। सो, चौथी वाली बात है इसमें कि जो हमारी त्वचा है स्किन है तो उसको हमारे बहुत ख्याल करना पड़ता है क्योंकि ये ड्राइनेस हो जाता है और जो है कि ब्लड और लिवर की हेल्थ भी हमको इम्प्रूव करनी है। तो ये जो है हमारी स्किन है ब्लड है और लिवर है इन तीनों की बारे में उनको अच्छा संवर्धन करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? त्वचा के लिए क्या कर सकते हैं? उसको मालिश करें, तेल मालिश करें। और जो खाना ठीक से खाएँगे तो त्वचा में ओजस आता है। और ब्लड को ठीक करने के लिए खाने में जैसे कड़वी चीज़ें हैं या बहुत सारी बातें, और ग्रीन्स अगर हम खाएँगे तो उससे अपने आप डिटॉक्स होता है। और लीवर, बाकी ये सब बातें ठीक है तो लीवर की हेल्थ अपने आप इम्प्रूव होती है। And the last one is to reclaim the emotional balance कि जो है मानसिक स्थिति की संतुलन रखो, अपने आप से ज़्यादा मिलने का, खुद के सान्निध्य में चिंतन करके और साधना में थोड़ा समय गवाओ, म्यूज़िक सुनो, जैसे अभी हमारी सेशन म्यूज़िक के साथ शुरू हुई तो हमारा शरीर मन पूरा उसके साथ बदल जाता है। योगा और वॉक करने से सो डेली रूटीन ठीक से रखोगे तो भी बहुत आराम होता है कि नहा लो सुबह में, अभ्यंग करो, ऑयल मसाज करो और ये सब करने से काफ़ी हमको फायदा होता है।
सो, खाने में हम क्या कर सकते हैं कि जिसके साथ हमारी इमोशनल हेल्थ अच्छी हो। सो, फ्रेश खाओ। कौशल्या जी बोल रही है ताज़ा बना के खाओ। दीपा जी बोल रही है कि खिचड़ी बनाओ। ना खिचड़ी के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं तो कभी हम उसके बारे में भी बताएँगे कि कौन सी दाल किसने किसके साथ खानी चाहिए और वो सब। पर अभी खाने में एक चीज हम क्या कर सकते हैं जो सीधा हमारे इमोशन से जुड़ती है। गरम खाना खाना बहुत इम्पोर्टेंट। उर्मिला जी ने बताया कि गरम गरम खाना है। अगर वो ठंडा हो गया और उसको वापस गरम किया तो उसकी जो प्राणिक एनर्जी है वो घट जाती है। तो इसमें जो है कि इसमें दो टाइप होते हैं, एक होता है हर्ब्स और एक होता है स्पाइसेस। सो हर्ब्स और स्पाइस में क्या फ़र्क है? सो द लिमड़ा और द कोथमीर और पार्सली और ये सब चीज़ें होती है, ये हर्ब्स होती है क्योंकि वो फ्रेश है, अभी काट के लाई है। और जो स्पाइस होता है मसाला, वो जो होता है ड्राई होता है। ना मसाले का एक महत्व है कि अभी आप देखते थे कि पहले एप्पल इतना छोटा होता था, अभी बहुत बड़ा हो गया, जानते हैं? और अदरक है, अभी इंडिया में अभी भी छोटी सी आती है, पर यहाँ दोनों टाइप की आती है। तो जो ऑर्गेनिक छोटी अदरक आती है वो छः डॉलर सात डॉलर पाउंड आती है, और जो नॉन ऑर्गेनिक होती है वो तो कोई एक डॉलर दो डॉलर पाउंड होती है। तो क्यों इतना डिफरेंस है? और दूसरी बात है कि जब ये अलग अलग चीज़ है, जैसे एप्पल है तो पहले छोटा एप्पल होता था, पर अभी बहुत बड़ा एप्पल है, पर उसको फ्लेवर नहीं है, ठीक है ना। अगर हमारे झाड़ से ताज़ा फल निकाल के हमने खाया तो हमारा पेट भर जाता है, बराबर है। पर ये जो अगर हम बाजार से लाएँगे तो हर बार बहुत अच्छी क्वालिटी का मिलता है, ऐसे नहीं होता है, बराबर है, क्योंकि वह पता नहीं कब तोड़ा है और वो किस ढंग से उसको प्रोसेस किया है, उसको प्रिजर्व करने के लिए कभी-कभी उसको वैक्स लगा देते हैं ऊपर से कि वो शेल्फ के ऊपर ज़्यादा रहे। तो ये सब बातों से उसकी प्राणिक एनर्जी कम हो जाती है। पर एक बात है कि जो लवंग है या इलायची है या जायफल है, तो उसकी जो पोटेंसी, उसकी जो मात्रा है, उसकी जो एनर्जी है, वो अभी भी कम नहीं हुई है। सब मानते हैं?
कि लवंग हमारे नानी के ज़माने भी गर्म थी, उसकी नानी के ज़माने भी गर्म थी, अभी भी गर्म है है कि नहीं? एक लवंग खाओ तो गर्म हो जाता है है ना? एक इलायची खाओ तो ठंडा हो जाता है। सो सेम वे उसमें बदलाव नहीं हुआ है। तो अभी जो नई साइंस और टेक्नोलॉजी में इस बातों के ऊपर बहुत ध्यान देना शुरू हुआ है कि मसालों के साथ इम्यूनिटी डायरेक्टली हमारी बनती है। इम्यूनिटी जो है शरीर की प्रतिकार शक्ति है। और ये शरीर की प्रतिकार शक्ति अलग अलग विभागों में होती है कि जैसे देशज देशज मीन्स जहाँ पर हम रहते हैं, उसके अनुसार हमारी प्रतिकार शक्ति रहेगी। कालज कि कौन से समय में हम हैं, हमारी एज क्या है तो एज के अनुसार हमारी इम्यूनिटी अलग होगी। बच्चों की इम्यूनिटी कम होती है, सीनियर एज में इम्यूनिटी कम होती है। जब हम पूरे यंग एज में होते हैं तो इम्यूनिटी काफ़ी स्ट्रांग होती है। अभी जिस ढंग से हम पूरा दिन गवाते हैं, उसके अनुसार भी ये सब बातें बदलती है। तो अभी एक हम स्टोरी लेंगे कि दो स्टोरी हम लेंगे, एक्चुअली तीन स्टोरी लेंगे कि इसको समझने के लिए। तो जो है कि फ़ूड जो है वो भगवान के पास गया और उसने बोला कि आपने मुझे लोगों की भलाई के लिए बनाया है है ना? पर ये लोग मुझे ठीक से नहीं करते, सम्मान नहीं करते हैं, तो मुझे बुरा लगता है। तो मैं क्या करूँ कि वो मुझे फ्रीज करते हैं, वो मुझे फ्राई करते हैं, वो मुझे काटते हैं, बहुत कुछ करते हैं। तो भगवान ने उसको <laughs> बोला कि तो हर एक बात को दो साइड होती है, एक अच्छी होती है और एक बुरी होती है। हमें भी एक अच्छी है और एक बुरी भली बात है और बुराई बात है, है ना, दोनों भी है। तो आप वापस जाओ और जो भी इंसान आपको सम्मान नहीं करेंगे, सम्मानित नहीं करेंगे, आप उनको खा जाओ। तो हमने समझा क्या कि जिस अन्न को, जो खाने को हम सम्मान से नहीं करेंगे, वो खाना हमको खा जाता है। और वो खाना जब हम, जो हमको खाने लगता है, हमारा ही खाना हमको खाने लगता है, तब क्या होता है, हमारे को ब्लड प्रेशर होता है, कोलेस्ट्रॉल होता है, अर्थराइटिस होता है।
मानते हैं, सब मानते हैं, है ना? तो ये एक बात हुई। दूसरी बात है कि एक बार सब प्राणी, जो भी प्राणी अलग अलग टाइप के हैं, उनका सम्मेलन हुआ, बहुत बड़ा, जैसे शांति सम्मेलन। तो वहाँ जो ये था रैबिट था, बनी था, तो उसने बोला कि खरगोश कि मैं कैरेट खा खा के बहुत तंग आ गया हूँ, मेरी माँ को कभी भी कुछ मांगो तो कैरेट थमा देती है। तो हाथी ने बोला कि हाँ मैं भी क्या, मैं भी तरस गया हूँ, मैं भी कुछ माँ को माँगता हूँ तो मेरे को गन्ना दे देती है, शुगर केन। तो मेरे को भी मन करता है कुछ अलग खा लूँ। तो तो फिर हमारी जो है कि मानव की बात आई, तो मानव ने भी बताया कि वही है, रोज खिचड़ी दाल चावल खा के मैं भी परेशान हो गया हूँ, क्या करूँ। तो अगर आप वेस्ट साइड में हो तो हम बताएँगे कि पीनट बटर जेली सैंडविच खाते हैं, वो खा के परेशान हो गए। तो फिर उन्होंने बोला कि ठीक है, अगला सम्मेलन जब होगा उस समय हम सब चेंज करवाएँगे, तो अलग-अलग दाने के लिए बताएँगे। तो अगला सम्मेलन जब हुआ उस समय जो सब लोग आए, तो जो खरगोश था उसने अपना टिफिन खोला, उसमें गन्ना था, और हाथी ने टिफिन खोला तो उसमें तो कैरेट था, तो बड़े खुश हो गए। तो हर एक जो प्राणी था उसने अपना अपना टिफिन खोला, तो उनको अलग-अलग चीज़ें मिली जो नॉर्मल उनकी होती हैं। और जो है कि मानव की बात आई और मानव ने अपना टिफिन खोला तो उसमें वही थी खिचड़ी और rice and dal, <laughs> peanut butter jelly sandwich. तो वो बड़ा मानव दुखी हो गया कि पता नहीं मेरे साथ ऐसे क्यों होता है। तो फिर वो दुखी हो गया, तो सब एनिमल्स जो प्राणी है एक दूसरे की तरफ देखने लगे और उन्होंने हंस के बताया कि पता नहीं ये ऐसे क्यों बोल रहा है, क्योंकि ये एक ही टाइप का जानवर है, ये प्राणी है जो खुद के हाथ से खाना बनाता है, कि बाकी जो प्राणी है वो जैसा नेचर में है वैसा ही खा लेते हैं, बराबर है कि नहीं। पर हम लोग उसको खाना बनाते हैं, उसको अलग से करते हैं। इसीलिए इसमें बहुत सारी बातें आई कि जब जो नैवेद्य की कंसेप्ट है कि जो प्रसाद है कि खाने से पहले हम बनाए, खाना बनाए, हायर कॉन्शियस से बनाए, खाना शेयर करें, भगवान के साथ शेयर करें, प्रार्थना करें, सबके लिए मांगे दुआ कि जैसे मुझे मिला है वैसा ही सबको मिले, बराबर है कि नहीं। ग्रेस जिसको हम बोलते हैं।
तो ये बातें हम भूल जाते हैं। अभी इसमें है कि शरीर के जो अलग अलग अवयव है, इंद्रिय है, तो एक दिन उनकी कॉन्फ्रेंस हुई तो उनकी बड़ा विसंवाद हुआ, डिबेट। तो पेट ने बोला मैं ही सरस हूँ, मैं ही सबसे अच्छा हूँ, क्योंकि मैं सब खाना हजम करता हूँ, मैंने न्यूट्रिशन नहीं दिया तो आप क्या करोगे। पैर ने बोला नहीं नहीं मैं हूँ, मैं तो सब जगह तुमको ले जाता हूँ, कि मैं ले नहीं गया तो तो क्या होगा। फिर हाथ ने बोला नहीं नहीं मैं ज्यादा हूँ, तुमने खाना तो बनाया है, तैयार है, पर मैं नहीं हूँ तो तुम मुंह तक कैसे लाओगे। तो मुंह ने बोला मैं श्रेष्ठ हूँ, क्योंकि मैं नहीं हूँ तो हाथ मुंह तक आने से भी क्या फर्क पड़ेगा। और ऐसे ही चलते गया। फिर हार्ट ने बोला मैं बेटर हूँ, और फिर जो फेफड़ों ने बोला मैं बेहतर हूँ, किडनी ने बोला मैं बेहतर हूँ, लीवर ने बोला मैं बेहतर हूँ, फिर मस्तिष्क ब्रेन ने बोला मैं बेहतर हूँ। तो फिर सबने बोला कि पेट तुम बड़े पापी हो। हम बोलते हैं ना पापी पेट का सवाल है, तुम बड़े पापी हो, तुम ग्रीडी हो, तुमको कुछ ना कुछ देना पड़ता है। लीवर कभी कुछ मांगता है? कुछ नहीं। किडनी कुछ मांगती है? कुछ नहीं। वो बेचारे काम करते रहते हैं। ब्रेन कुछ मांगता है? कुछ नहीं। तो पेट ने बोला ठीक है, अगर आप ऐसे ही समझते हो तो मैं हड़ताल पे जाता हूँ। तो उन्होंने बोला चले जाओ, हमारा तो कोई नुकसान नहीं होगा। फिर एक दिन हुआ, दो दिन हुआ, तीन दिन हुआ, उसके बाद में जो है ब्रेन को थोड़ी गड़बड़ी होने लगी सोचने में, और जो है इमोशन डिस्टर्ब होने लगी। बोलता है पेट बड़ा भारी लग रहा है, पता नहीं क्या हुआ। तो ऐसे होते होते चार दिन के बाद सब गड़बड़ हो गई। किडनी में टॉक्सिन बढ़ने लगी, लीवर का काम खराब होने लगा, और सोचना भी ठीक नहीं हुआ। तो फिर फाइनली सब इंद्रियों ने शरणागति ले ली। पेट को बताया कि तुम्हारा महत्व हम जान गए, तो अभी तुम हिलो, <laughs> आपका काम करो, तो हमको पूरी शांति आ जाएगी। तो ये बात हम बहुत जल्दी भूल जाते हैं कि पेट हमारा सबसे इम्पोर्टेंट है, और अभी मॉडर्न मेडिसिन में इसको रिकग्निशन है। तो आयुर्वेद में मानते हैं कि जो फ्री वे, जो निरामय आरोग्य का जो पाथवे होता है वो पेट से जाता है। जानते हैं कि नहीं? बराबर है ना कि पेट में शांति है तो मन में शांति है, बराबर है ना? पेट में चूहे कूद रहे हैं तो ध्यान लगेगा?
सो, ये जो बात समझ में आई तो इसको मॉडर्न मेडिसिन में बोलते हैं गट बायोम। तो अभी पता चलता है कि जो हमारी इंटेलिजेंस है, हमारा ज्ञान है, सिर्फ ब्रेन में नहीं होता है। सेवेंटी एटी परसेंट हमारा ज्ञान पेट में होता है और सेवेंटी एटी परसेंट हमारी इम्यूनिटी भी पेट में होती है, है ना? तो पेट साफ रहेगा तो सब ये फंक्शन, इनके जो जो फंक्शनिंग कैपेसिटी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ठीक है? तो ये बात, तीनों बात को हमको लेना है। तो एक मैसेज हुआ कि अगर हम खाना ठीक से नहीं खाएँगे तो खाना हमको खा सकता है। दूसरी बात है कि जो भी नेचुरल वे है, जितना कम प्रोसेस करो खाने को उतनी बात अच्छी है, है ना? ओवर कुक नहीं करो, ज़्यादा काटना नहीं, जो मिनिमल करना है, जो डाइजेशन के लिए ठीक हो वो ऐसे करना है। और तीसरी बात है कि पेट हमारी बड़ी अहम बात है, तो पेट को साफ रखो और पेट को ठीक रखो। तो पेट को साफ करने के लिए मन में शांति चाहिए, दिनचर्या ठीक से चाहिए और उसको एक्सरसाइज चाहिए। हम डेली वॉक ठीक से करेंगे तो 30 मिनट अगर हम दिन में चलेंगे तो काफ़ी हमारी खाने की समस्या, पेट की समस्या अपने आप ठीक हो जाती है। सो, इसमें जो होती है कि समर के समय जो ग्रीष्म ऋतु है उसमें हम पित्ता की इसमें थे, बराबर है? तो पित्ता मीन्स फायर होता है, बहुत गर्म है बाहर, तो हमारे शरीर में गर्मी अभी बहुत लगी हुई है, ठीक है? तो ये गर्मी को हमको बाहर निकालना है, ठीक है? तो ये गर्मी को बाहर निकालने के लिए क्या कर सकते हैं? तो ये सीजन ऐसी है फॉल की कि जिसमें हमको पित्ता, वाता और कफा तीनों दोषों की तरफ ध्यान देना पड़ता है त्रैदोषिक के लिए। तो जो तीन दोष को ठीक करने के लिए हमको क्या कर सकते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं? तीन बातें आप बताइए कि कौन सी अच्छी रहेगी। अगर समझ लीजिए आपको कुछ पता नहीं है आयुर्वेद क्या है, योग क्या है, तो तीन बातें हम क्या करें कि जिससे हमारा संतुलन वापस ठीक हो जाएगा।
तो पहला क्लू मैं देता हूँ, सुबह जब सूरज उगता है, सूरज के साथ उठ जाइए, ठीक है। दूसरा है एक्सरसाइज एंड मसाज, अभ्यंगा, तेल की
एक्सरसाइज।
Walk.
मालिश, oil pulling is also very important. और क्या कर सकते हैं? गर्म पानी के साथ थोड़ा नींबू, और वो भी जो हरा होता है ना, हरा नींबू जिसको लाइम बोलते हैं, और थोड़ा अदरक। तो अगर कफा की दोष होगी तो अदरक से ठीक हो जाती है। और अदरक खाने से हमारी अग्नि अच्छी हो जाती है। तो अग्नि को ठीक करने के लिए वो भी एक अच्छी जरूरी बात है। और जो है कि खाने की जो है इसमें हम बताते हैं कि सुबह का ब्रेकफास्ट होता है, नाश्ता, तो ब्रेकफास्ट में क्या होना चाहिए। अच्छा, एक बात हम भूल गए कि जो गर्मी ज़्यादा शरीर में बनी है उसको निकालने के लिए क्या करें। तो इसमें जो है मेनली गर्मी कम करने के लिए सबसे सिंपल बात सबको पता है, आंवला है ना, आंवला सबको पता है। तो आंवले के अलग-अलग प्रकार होते हैं। आंवले का मुरब्बा, उसका मीनिंग अलग होता है। आंवले की सुपारी बनती है, ड्राई आंवला, उसका मीनिंग अलग होता है, वो खाने के बाद खाते हैं। आंवले का जूस होता है और फ्रेश आंवला भी हम खाते हैं जो सीजन में होता है। और आंवले की पाउडर और त्रिफला, तो इतने अलग-अलग। अभी हमारे पास इतना समय नहीं है कि हर एक बारे में ज़्यादा सोचे, पर जैसे मुरब्बा यूजुअली सुबह खाते हैं और आंवला वैसे ताज़ा हो तो कोई पूरे दिन में खा सकते हैं। और जो आंवले की पाउडर है वो रात को उसका सेवन करते हैं गर्म पानी के साथ। और जो त्रिफला है वो भी रात को खाते हैं डिटॉक्स करने के लिए। फिर उसके कोई रिसोर्स हम आपको भेजेंगे कि जो आपको और उसमें जानकारी हो। तो और इसके बाद में आंवले के साथ साथ गर्म पानी और अदरक हम इसमें इस्तेमाल करेंगे तो हमारा पेट अपने आप साफ हो जाता है। तो इसमें एक बात होती है आमा, कि अगर हमारी दिनचर्या ठीक से है तो हमारे शरीर में आमा नहीं बनेगी, उसको बोलते हैं ओजस। तो है हमारा चेहरा खुलता है और उसको बोलते हैं लस्टर, कि हमारे चेहरे के ऊपर रौनक आती है कि सब कुछ ठीक है। पर अगर हमारा खाना ठीक नहीं है या लाइफस्टाइल ठीक नहीं है तो फिर उसके साथ क्या होता है?
सो, जब फिर वो जो भी हम खाएँगे वो क्या होता है, वो आमा में बदल जाएगा। तो ये जो समय थोड़ा डेलिकेट होता है, डेलिकेट होता है तो ये जो दो हफ्ता फॉल सीजन होने से पहले, सो सितंबर 23 ये अराउंड दैट टाइम यहाँ पर सीजन बदलता है। तो उसके दो हफ्ते पहले और उसके दो हफ्ते बाद अक्टूबर सेकंड तक यूजुअली हम लोग ऐसे बर्ताव करते हैं कि जैसे दिन में समर हो और रात के समय ठंडी हो, ठीक है। तो गरम रखो रात के समय, ठंडी रखो दिन के समय। और जो खाना है, हमारी डाइजेशन वीक होती है तो खाना भी हम क्या करें, हल्का खाएँ, कि रात के समय हल्के खाए, खिचड़ी खाए। और जैसे जैन लोग खाते हैं कि शाम को जो अंडरग्राउंड होती है वो बातें नहीं खाए, क्योंकि वो तामसिक होती है, क्योंकि उसको सनलाइट नहीं मिलता है। और जो दिन भर बाकी जो बातें होती हैं तो उसमें थोड़ा धीमे रखे, ज़्यादा बैक टू बैक अपॉइंटमेंट्स नहीं रखना है, थोड़ी दिन में समय रखना है, एक से चार के बजे थोड़ा समय शांति से रखना है, साधना के लिए समय रखना है, ध्यान लगाना है। और जो है कि जैसे तामसी फूड, ज़्यादा स्पाइसी फूड, मसालेदार, तला हुआ, ये चीज़ें नहीं खाएं। बट जो सूप होते हैं या डोसा है, इडली है, ऐसे फूड जो लाइट होते हैं डाइजेशन में, वो खाना अच्छी बात है। और बहुत कच्चा खाना या स्प्राउटेड वगैरह बातें होती है, वो थोड़ा नहीं खाएं। तो यहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन जो भी हम जो इंफॉर्मेशन है वो अभी यहाँ रुकाते हैं। तभी आपको इसमें कोई क्वेश्चन होंगे तो आप पूछिएगा।
आपने बोला कि स्प्राउट में स्प्राउट कम खाना, पर रेगुलर मग इज ओके, मग मूंग की दाल।
हाँ, तो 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 जैसे कच्चा मग नहीं खाओ, जैसे स्प्राउटेड बट कच्चा, उसको थोड़ा हल्का सा आँच दे दो, तो जो उसमें वाता की जो प्रवृत्ति होती है वो निकल जाती है।
How about mutt? Om Shanti, sorry.
मठ also same thing, because मठ भी खा सकते हो, क्योंकि मूंग है या मठ है या या मंग है, मोट, ये मोट है, ये सब साल भर खा सकते हैं।
Sprouted mutt, sprouted.
सिर्फ जो है थोड़ा वो स्प्राउट करो तो वो डाइजेशन के लिए थोड़ा हेवी हो जाता है, तो उसके कारण उसको थोड़ा हीट लगा दो या थोड़ा हल्का सा उबाल लो, तो फिर वो खा पचने में आसान हो जाता।
उसका वघार करके फिर मसाला डाल के।
हाँ, वघार करके आप बिल्कुल कर सकते हो, बट वघार भी ज़्यादा ठीक नहीं है, तो बिल्कुल हल्का तेल जो जो आपको वघार के जितना लगता है उतना करो बस।
और उसमें थोड़ा जीरा डालो। और हम्म। और एक बात है कि सीसीएफटी जो हमने बताया था, क्यूमिन कोरिएंडर एंड फेनल, जैसे क्यूमिन है जीरा और धनिया और सौंफ, ये तीन बातों को इक्वल प्रोपोर्शन में लेके उसको उबाल के रखो और फिर वही पानी दिन में अल्टरनेट पियो, एक गिलास रेगुलर गर्म पानी और एक गिलास ये कषायम इसको बोलते हैं, तो ये पूरा साफ कर देता है पेट को। और ये तो बहुत पानी को फ्लेवर भी आता है, तो जैसी ठंडी होगी तो लोग भूल जाते हैं पानी पीना, भूलते हैं ना, तो इसमें थोड़ा पानी में फ्लेवर होगा तो पीने में भी आसान हो जाता है और याद भी रहता है। तो एक डेढ़ लीटर अगर आपने बना दिया तो फिर आपका काम हो जाए।
सब सब इक्वल क्वालिटी क्वांटिटी में लेना है।
हाँ, इक्वल क्वांटिटी में।
सौंफ
और वो आपने वो आंवला का पाउडर बोला तो शाम को
आंवला का पाउडर है, हाँ, यूजुअली जितना अगर आमा है तो आमा है कैसे जानना है, तो जब सुबह को आपकी टंग देखिए तो टंग के ऊपर अगर कोटिंग होगा, वाइट कोटिंग, और अगर वो दोपहर तक टिकता है, गया नहीं बाद में, सबको थोड़ा कोटिंग तो आएगा सुबह में, पर अगर वो दोपहर तक रहता है तो फिर आमा हो गई है। और उसके लिए कोई क्वेश्चनर होती है, हम कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि उसके अनुसार हमको पता चलता है कि आमा शरीर में है कि नहीं है। तो अगर आपको चाहिए तो हम शेयर करें।
तो वो डि, डि, डिनर के बाद लेने का है वो?
हाँ, बिल्कुल सोने से पहले लेना है।
अच्छा अच्छा ओके।
और गर्म पानी में, जितना गर्म पानी, और वो आंवला बड़ा एस्ट्रिंजेंट होता है, है ना, उसका फ्लेवर तुरट बोलते हैं उसको, तो उसको जो है कि क्वार्टर स्पून से शुरू करो या वन एट टी स्पून से शुरू करो, तो फिर धीरे धीरे आदत हो जाए। और जैसे तीन दिन, पाँच दिन, आठ दिन या ग्यारह दिन करके फिर वापस बंद करो, फिर हफ्ते में दो बार लो, फिर हफ्ते में एक बार लो, फिर है ना दो द, हर पंद्रह दिन के बाद लो, और फिर बाद में वंस अ मंथ लो। तो विंटर खत्म होने तक आंवला रखो, क्योंकि फिर वो टॉक्सिन बनाने नहीं देता है। दूसरी एक बात होती है,
और और टंग में वो।
हींग हींग का यूज कर सकते हैं हींग बगा हींग में।
हींग, हींग बिल्कुल यूज कर सकते हैं, हींग को कोई कॉन्ट्रा इंडिकेशन नहीं।
और आपने वो वरियाली सूखा धनिया और उस थर्ड वन क्या बोला?
सौंफ, सौंफ, जीरा और सूखा धनिया।
अच्छा वो वन ग्लास पीना है सुबह रात को?
हाँ नहीं, वो तो जैसे एक लीटर बना के रख दो और फिर वो पीते रहो दिन भर, जैसे दिन आएगा।
तो एक लीटर में सौंफ जीरा कितना डालना होगा?
तो जैसे अराउंड एक टेबल स्पून डाल दीजिए अप्रोक्सीमेट या दोनों और
सौंफ और जीरा दोनों।
और और
धनिया
धनिया भी।
धनिया।
साबुत साबुत धनिया या।
ये आपने लास्ट टाइम बताया था।
या।
ये ये अभी मैंने अभी ये किया था सारा और अभी परसों ही मैंने आपकी रेसिपी निकाली आपने बोला।
राइट
तो फिर बहन ने बताया कि आपका क्लास है तो I was like ये चार चीजों के लिए आप मुझे आप याद है। <laughs>
तो आपको कैसे लगा करने के बाद?
बिल्कुल बढ़िया इसलिए मैंने ये सितंबर मैंने बोला अभी शुरू शुरू कर दूं क्योंकि आपने बताया कि विंटर में ही करने का तो बहुत अच्छा रहा मेरा बहुत।
वेरी नाइस
इसको इसको खाली फॉल में ही करना चाहिए या पूरे साल कर सकते?
आंवला।
नहीं, ये जो सीसीएफ है ये पूरे साल भर आप कर सकते हो, पर साल में है कि इतना इंटेंस करना जरूरी नहीं है। साल में जैसे वो रंजन जी पूछ रही थी वैसे एक गिलास दो गिलास काफी हो गया, पर जब फॉल और स्प्रिंग होता है उस समय पूरा दिन रखो तो अच्छी बात है। वो जो ऋतु संधि होती है, ऋतु संधि में उसको ज्यादा असर चाहिए और उसका डोज भी थोड़ा ज्यादा चाहिए।
सचिन जी, मैंने अपनी बेटी को बताया तो उसने अपने बच्चों को भी दिया, उस उन्होंने भी बहुत पसंद किया, बोलते मम्मी फिर बनाओ, रोज बनाओ।
भाई जी सुबह आपने बोला कि जिंजर
<laughs> अभी उनको आदत हो गई।
हम्म।
भाई जी सुबह आपने बोला कि लाइम और जिंजर वाला पानी पीना है कफा के लिए, तो सूट पी सकते हैं फ्रेश ginger
या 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 बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं।
right?
Jain, I will come to you.
So in one glass, how much salt I can use?
So the one glass, like maybe around a slice of ginger, like, uh, you know, thin slice of ginger is good, or some people like to shred ginger, उसको अदरक को shred करो, या कोई लोगों को होता है कि वैसे ही टुकड़ा डाल दो, you know, तो whatever you prefer. Now, sometimes I don't like to chew on the ginger, क्योंकि वो पीते समय मुंह में कुछ आता है तो ठीक नहीं लगता है, पर कुछ लोगों को अच्छा लगता है, तो it doesn't matter from that perspective कि तुमने कैसे यूज किया है, और जो भी ढंग से आप, आपको ठीक लगे वो ठीक है, पर बहुत ज़्यादा नहीं करना क्योंकि जिंजर थोड़ा वार्मिंग होता है, तो we want to make sure it's in that thing.
Mm-hmm. Okay. Yeah. Okay. Thank you, bye.
भाई साहब जीरा धनिया और वरियाली
नींबू कितना डालना? जिंजर और नींबू।
हाँ, वन मिनट, अभी I will go in sequence. Veena ji आप uh, रुकिए।
आपने बताया ना जीरा धनिया और वरियाली राइट?
राइट,
तो वो सब रोस्ट करके खाने का कि कैसे?
रोस्ट करना जरूरी नहीं है, you can just बॉईल, या जस्ट बॉईल कर लो तो हीट अपनी आँच लग जाती है ना, तो फिर रोस्ट करना जरूरी नहीं है।
अच्छा। Okay thank you.
नमस्ते डॉक्टर सचिन।
राइट,
I have a question about Triphala. Um, मैं रेगुलर बेसिस पे लेती हूँ तो आपके हिसाब से हफ्ते बाद लेके उसको थोड़े दिन बंद कर देना चाहिए?
Yeah, ideally, because uh, जब uh, you are that young and you don't have any specific symptom to have indication. So just to facilitate the detox, तीन दिन, पाँच दिन, depending on, and you can map on your tongue. If the tongue is clearing up in the beginning for few days, tongue will have a lot more uh, fur on that, but बाद में वो चली जाती है. So
नहीं वो तो नहीं है डॉक्टर सचिन तो बट अभी क्या आदत थोड़ा मतलब I don't take too much I take one fourth to half teaspoon with warm water at night is is that not good
that's that, uh, not every day, not every day, but maybe twice a week or once a week. That should be ideal.
Okay. And sorry, one more quick quick question, Dr. Sachin. Um, then can like raat ko, you know, like I found this in Trader Joe's, it's like ginger powder, and I like drinking that like warm water mein thoda sa ginger powder mila ke, then can I have that at night?
Right. So the only difference is uh, now all these uh, people, they know that uh, salt, जो dry ginger powder and the fresh ginger में बहुत अंतर होता है. So fresh ginger पेट के लिए अच्छा होता है, dry ginger respiratory symptoms के लिए अच्छा होता है.
Oh, okay.
तो उसके कारण if you take, uh, so the असर अलग होगा.
Okay.
If you take the fresh ginger, अदरक खाओगी versus salt खाओगी तो you will have different effects.
हाँ जी.
So uh, it depends ki what you want to support. If you want to support the belly, then you have to have fresh adrak.
Fresh ginger. Okay.
If you want to address the allergies and things, then you want to have the powder.
Okay. Thank you so much, Dr. Sachin.
और इसमें जो है कि जैसी सीमा बता रही है कि इसमें जो है कि कॉमन इंडिकेशन, जेनरिक इंडिकेशन होती है, पर हम रिफाइन करेंगे अगर फिर भी हमारी पित्ता की प्रवृत्ति है, पर अगर पित्ता की प्रवृत्ति है फिर भी जहाँ पर हम रहते हैं उसके अनुसार कुछ चीज़ें हमको टॉलरेट हो सकती है, कुछ नहीं हो सकती है। हमारी एज क्या है, हमारी खाने का ढंग क्या है, इम्यूनिटी लेवल क्या है, स्ट्रेस लेवल क्या है, ये सब बातें उसके ऊपर असर करती है। तो उसको भी हमने ध्यान देना चाहिए और उसको भी हम कवर अप करते हैं, कस्टमाइज करते हैं। पर ये जो बातें जनरिक हमने बोली है वो सबके लिए यूजुअली सूट होती है, इसमें कोई नुकसान है नहीं है उसमें करने। तो पारू जी,
हाँ मेरा दो क्वेश्चन है। अभी वो आपने बोला कि वो शाम को आंवला का पाउडर वो टंग पर व्हाइट कोट ना हो तो ले सकते हैं ऐसा?
या या अगर टंग पे वाइट कोट ना हो तो ऑलरेडी आमा तो इतना नहीं है।
तो शाम डिनर के बाद ओके।
हाँ तो इतनी हाँ
और दूसरा प्रश्न वो है कि हाँ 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 बोलिए।
तो तीन दिन तीन दिन या पाँच दिन सीजन के लिए ले लो और फिर बंद कर दो। पर अगर कोटिंग दिखता है तो फिर आप ज्यादा दिन, दो हफ्ता तीन हफ्ता भी वो करना चाहिए।
अच्छा अच्छा बराबर हाँ। और दूसरा प्रश्न वो है मैं अर्ली सुबह पे खाली पेट वो हल्दी का पाउडर लेती हूँ तो वो अच्छा है?
<laughs> उसका जो है कि वो थोड़ा कंट्रोवर्शियल है बिकॉज़ हल्दी का नेचर होता है इन्फ्लेमेशन कम करना। और अ, उसमें हल्दी में भी तीन प्रकार होते हैं।
अच्छा अच्छा हाँ हाँ।
एक तो रेगुलर हल्दी है पाउडर, उसके अ, दूसरी आती है कुरकुमिन जिसको गोल्डन मिल्क के नाम से जानते हैं।
हाँ।
तीसरी हल्दी होती है जो हल्दी, जो फ्रेश हल्दी है, ताजी वाली हल्दी जो है ना, जिंजर जैसी मिलती है।
हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और चौथी वाली हल्दी है वो आंबे हल्दी होती है, वो जो पेन के लिए ऊपर से लेप लगाते हैं। तो जो है कि हल्दी का एक नेचर है कि अगर हल्दी का आपको बेनिफिट लेना है तो उसके साथ थोड़ा हल्का ब्लैक पेपर चाहिए। अगर उसके साथ मीरा जो होता है, अगर ब्लैक पेपर नहीं है तो वो हल्दी असरदार नहीं होती है। और सुबह पहली थिंग अगर हमने ब्लैक पेपर किया तो जिनकी पित्ता प्रवृत्ति है उनको काफी शायद पेट ठीक नहीं लगेगा, तो उसके कारण हम लोग इतना एनकरेज नहीं करते। पर अगर आप ओटमील बना रही हो या कोई उपमा बनाए या कोई, हाँ, तो फिर उसमें डाल दीजिए तो वो ठीक है।
अच्छा हाँ हाँ। ओके ओके हाँ ओके थैंक यू ओम शांति।
और जो शाम को जो अगर आप दूध पीते हो, इवनिंग को ड्रिंक कर ले, हाँ, तो उसमें आप इंटीग्रेट कर सकते हो, वो भी बादाम मिल्क के साथ ज़्यादा।
तो उसमें हल्दी हाँ हाँ बराबर। बादाम ओके हाँ ओम शांति।
अच्छा रंजन जी आप बताओ। ओम
ओम शांति भाई। अच्छा वो न्यूरोपैथी का प्रॉब्लम है तो पे, पैरों का जो वो फिंगर्स है ना वो सूज जाती है इस पर वजन नहीं दिया जाता तो क्या करें?
राइट
वो पेन होता है।
राइट सो सो उसका जो है कि जो आपका इंडिविजुअल तो नहीं दे पाएँगे क्योंकि ग्रुप में हम इंडिविजुअल बात नहीं करते, पर इसको जो है कि ये आमा के साथ सब होता है कि वाता है, आमा है और पित्ता है।
न्यूरोपैथी।
पित्ता मीन्स इन्फ्लेमेशन होता है, तो उसके साथ में ये सब होता है। तो इसीलिए अगर आप शरीर को पहले साफ सुफ कर ले, जैसे डिटॉक्स, ये C C F, T P A, amla try करके देखे, और उसके बाद में जो कुछ बचता है तो उसके साथ में फिर हम उसको एड्रेस कर सकते हैं।
हेमा, हेमलता बहन, आपको प्रश्न है? हाँ पूछो।
हाँ पूछिए।
थैंक यू भाई।
हेमलता जी, आप म्यूटेड हो।
या ओके ओम शांति भाई जी मेरे को हार्ट बर्न की प्रॉब्लम है और मेरी टंग में बर्निंग होती है उसके लिए क्या करना चाहिए?
उसके लिए मेनली जो है वो न्यूरोपैथी से होता है, विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी होता है, पर जो आयुर्वेद के अनुसार उसको बोलते हैं आलोचक पित्ता। पित्ता में भी पाँच प्रकार होते हैं सब टाइप। सो आलोचक पित्ता होता है वो आँख से जुड़ता है और पैर से जुड़ता है। तो बेस्ट थिंग कि उसको तेल की मालिश करें। जो जो कैस्टर ऑयल होता है ना, तो कैस्टर ऑयल लेके और वो एक बर्तन आता है उसको बोलते हैं कांसे की कटोरी आती है, है ना, कांसे की जो होती है वो सिल्वर जैसी लगती है, और उससे जब पैर को घिसते हैं तो बहुत काला काला निकलता है और वो पैर से बहुत गर्मी निकलती है, तो उसके साथ में ये होता है। और दूसरी बात है कि दो न्यूरोपैथी है तो भी आँख को रेस्ट करना जरूरी है। तो आँखों के ऊपर जैसी आप खीरा रखो, ककड़ी होती है ना, ककड़ी को करके यहाँ रखोगे तो वो पूरी हीट पित्ता की होती है, एक्सेस वो खींच लेता है। तो आंवले से पेट के अंदर ठंडाई हुई, खीरा से ऊपर से निकल गई, और जो है आ, मिट्टी होती है, मुल्तानी मिट्टी है या दूसरी कोई मिट्टी है, उसका आप लेप भी पैर पर लगा सकते हो कि जिसके साथ ज़्यादा हीट है वो निकल जाए। पर अगर मिट्टी लगाएँगे तो वो दोपहर में लगाए, शाम को नहीं, क्योंकि वो ठंडा ही करता है। तो ऐसे सीजन में आ, हम वो उसको एनकरेज नहीं करते। और अगर उससे भी कुछ रेमिनेंस होता है फिर उसके बारे में कोई स्पेसिफिक इंडिविजुअल हम इंफॉर्मेशन आपको दे सकते हैं कि जैसे विटामिन बी ट्वेल्व है, विटामिन ई है, या ऐसी चीज़ों के साथ भी। और जैसे फ्लैक्स सीड है या चिया सीड है, अगर वो खाएँगे ओमेगा थ्री की जिसमें ज़्यादा मात्रा होती है तो उसके साथ भी बहुत असर होता है। और जो डार्क कलर के फ्रूट्स होते हैं जैसे ब्लूबेरी है, ब्लैकबेरी है और रासबेरी है, वो अगर आप खाने में रखोगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ी मात्रा में, तो उससे भी बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट आपको मिलते हैं। और एक बात है कि किसी ने भी ये सीज़न में वेट लॉस का ट्राई नहीं करना है। ये सीज़न में बॉडी है वो बिल्कुल तैयार नहीं होती है छोड़ने के लिए। टॉक्सिन हो, वेट हो, वो सब संभाल के रखती है। अभी दरवाजे बंद हो गए। <laughs> आप स्किन की तरफ देखो तो स्किन के पोर भी अभी बंद होने लगे, अभी पूरे बंद नहीं हुए, बंद होने हैं। तो, तो जब स्प्रिंग आएगी तब उसको वापस खुल जाती है, तब वापस उसके बारे में सोचना है।
दक्षा जी पूछ रही, बताइए।
यस ओम शांति। भाई जी मेरी प्रकृति बहुत गैस की है स्टमक में बहुत गैस हो जाता है कुछ भी खाऊं मैं बहुत स्ट्रिक्टली डाइट करती हूँ ऑयल भी कम और स्पाइस तो बिल्कुल नहीं तो भी कोई कोई बार ऐसा होता है। तो क्या करना चाहिए? और विंटर टाइम में मैं सुबह में और सारा दिन लाइक जिंजर वाला पानी ही पीती हूँ इस समर में नहीं हो सकता पर विंटर में।
या
तो
नहीं तो सही है इसमें कि मोस्टली वाता की समस्या है तो जो जो कषायम बोला था कि क्यूमिन कोरिएंडर फेनल जीरा और ये उसका चाय बना के पियो पानी गर्म और खाने के समय बैठ के खाना है।
ओके।
एक जगह बैठो कि एक कुछ उठान उठ के एक बार आप उठ गई तो वो पूरा डाइजेशन डिस्टर्ब हो जाता है। दूसरी बात है कि कुछ देखना नहीं है, टेलीविजन, फोन, किससे बात नहीं करना है, शांति से चबा चबा के ठीक से खाओ। तीसरी बात है कि जब हम खाना बनाते हैं तो राइस को ठीक से धोना है, दाल को ठीक से धोना है कि पानी बिल्कुल साफ हो और जो है चीज़ें अच्छी सी पकी हो तो थोड़ा कच्चा खाने में हुआ और रात को लेट नहीं खाना है, जैसे सात साढ़े सात बजे खाना खा लो। और सबसे बड़ी बात है कि रात को सोने से पहले शतपावली करना है, चलना है। तो आप चलने के बाद में जो भी हमने खाना खाया है वो थोड़ा हजम हो जाता है। और जब सोओगी तो लेफ्ट साइड पे लेटना है थोड़े आधा घंटे के लिए जब आप सोती हो रात को भी। और फिर बाद में आपको नींद लग गई उसके बाद में चेंज हुआ तो कोई बात नहीं, क्योंकि फिर वो फूड सेट हो जाता है स्टमक के एंगल में हो।